Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 5 english Arihant workbook का unit 10 का चैप्टर 1 malu bhalu. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। malu bhalu text based questions. State T for true and F for false statements. True के लिए टी का यूज़ करेंगे, फॉल्स के लिए एफ का यूज़ करेंगे। Malu was a brave girl, true T लिखेंगे। Malu did not know how to catch fish, F, ठीक है, फॉल्स होगा तो एफ लिखेंगे। Mother asked Malu to wait till summer when she wanted to go out, T. Malu was dumb, F. Swimming came naturally to Malu, T. Read the following lines of the poem and answer the questions that follow. तो ये जो लाइन है ये पोएम से लिया गया है और इसे पढ़ना है, फिर क्वेश्चन का आंसर देना है। High up in an icy lair lived a little polar bear. Snow white snow bright was her mane. Malu bhalu was her name. What was the name of the bhalu? तो malu bhalu. Where did Malu live? In an icy lair. What kind of bear was Malu? Snow white little polar bear. Write the meanings of the following words. अब इसका जो है ना, इस वर्ड्स का आपको मीनिंग लिखना है। जैसे कि लेयर है तो लेयर का मीनिंग क्या होगा? Wild animals laying place. Mane का long hair on the neck of some animal. ठीक है, उसके बाद है very short answer type questions. Who is the main character of the poem? Malu bhalu. From which language was this poem translated? Hindi. Short answer type questions. What is the reason Malu gave to her mother for going out? She wanted to see things beyond the blue sky. Why are Malu and her mother called brave? Malu Bhalu learned the skill of swimming with the help of her mother. Language based questions. Match the following with their opposites. Column A, column B, इसके अपोजिट के साथ में मैचिंग करना है। स्पेशल, स्पेशल का क्या होगा? ऑर्डिनरी, इसमें मैचिंग करेंगे। नेचुरल का आर्टिफिशियल, डी नंबर। इसके बाद है, इसके बाद है आपका पेशेंट, ठीक है, इसका क्या होगा? इम्पेशेंट, इसमें हम मैचिंग करेंगे।
उसके बाद है फार, तो फार का क्या होगा? नियर। टाइट का लूज, ए नंबर। इस तरह से मैचिंग कर लेना है। इसके बाद है look at this picture and write a few lines on it. इस पिक्चर को देखना है और इसके ऊपर आपको कुछ लाइन लिखना है, ठीक है। The picture is of Malu Bhalu and her mother, they both are hugging each other, ठीक है। तो आपका workbook कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और मैं आप सभी को एक बात की जानकारी देना चाहती हूँ कि आपके घर में अगर आपके ब्रदर एंड सिस्टर कोई भी class 4, class 3, 2, अ, में पढ़ते हैं या class 5 में पढ़ते हैं, आप तो अभी क्लास 6 में जाएंगे और इस क्लास में अगर पढ़ते हैं तो मैंने ओसवाल का workbook बनाना मैं, अ, स्टार्ट करूँगी नेक्स्ट सेशन से, ठीक है। अभी तो आप अरिहंत का workbook बना रहे हैं, अगर आप, अ, पढ़ना चाहते हैं ओसवाल का workbook एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए तो आप मंगवा सकते हैं। और अगर आपको मंगवाना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप अमेज़ॉन से ख़रीद सकते हैं या इसके ऑफिशियल वेबसाइट से ख़रीद सकते हैं। और अगर आप मेरे दिए हुए लिंक के द्वारा ख़रीदते हैं तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है। तो ये बुक बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छा है और बहुत ही इजी है पढ़ने में। आपको एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए ज़रूर ख़रीदना चाहिए, तो आप ज़रूर ख़रीदें। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.